हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपने Groww एप्लीकेशन में कोई ट्रांजैक्शन करी है और उस ट्रांजैक्शन में कोई इशू आ गया है और आप उस वजह से या कोई भी रीजन की वजह से आप Groww customer care को कॉन्टैक्ट करना चाहते हैं तो आप उनसे कैसे बात कर सकते हैं या उनको कैसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, या फिर आपको कैसे उनका मोबाइल नंबर या कॉन्टैक्ट नंबर मिलेगा जिससे कि आप उनको कॉल करके अपनी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन पूछ सकें। तो गाइस, आज के इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि कैसे आपने उनको कांटेक्ट करना है, यानी कि कहां से आपको डिटेल मिलेगी और कैसे आप उनको संपर्क कर पाएंगे। तो चलिए गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस कर लें जिससे कि आपको ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो गाइस, सबसे पहले आपने अपनी Groww एप्लीकेशन को ओपन करना है। इस प्रकार से जब आप Groww एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आप इसके होम पेज पर आएंगे। यहाँ पे आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिलेगा। यहाँ पे आपको एक बटन देखने के लिए मिलेगा प्रोफाइल का। तो गाइस, आपने इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा customer Support. तो गाइस, आपने customer Support वाले बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे गाइस आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे काफ़ी सारे यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। जो भी अगर आपने कोई भी एक्टिविटीज़ करी होगी तो रिसेंट एक्टिविटीज़ में वो यहाँ पे ट्रांजैक्शंस या जो भी आपने किया है यहाँ पे वो शो हो जाएगा। और यहाँ पे ऑल क्वेरीज भी आपको देखने के लिए मिलेगा, तो आप इस पे भी क्लिक कर सकते हैं। या फिर आपका कोई टॉपिक है जिसकी वजह से आप कॉल करना चाहते हैं या उनसे बात करना चाहते हैं तो आप उस टॉपिक को यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो गाइस, मैं आपको बताऊंगा कैसे आपने उनको कॉल करनी है, दरअसल कैसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। काफ़ी लोग मुझे कमेंट करके बोलते हैं कि हमें नंबर नहीं मिलता या हम उनसे कैसे बात करें, कॉन्टैक्ट करने का ऑप्शन नहीं मिलता है। तो गाइस, आज के इस वीडियो में आपको यही बताऊंगा कि आप कैसे Groww customer care को कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो गाइस, आपने my account वाले बटन पर क्लिक करना है। जैसे गाइस आप my account वाले बटन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपको फिर ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। तो नीचे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा अदर्स का। तो गाइस, आपने अदर्स वाले बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आपको इस प्रकार का इंटरफेस दिखाई देगा, यहाँ पे आपको पहला टॉपिक दिखाई देगा I am unable to log in to Groww, यानी कि आप Groww एप्लीकेशन में लॉगिन करने के लिए अनेबल है, तो आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आर्टिकल देखने के लिए मिलेगा। आप ये आर्टिकल पढ़ के आप यहाँ पे अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे क्या करना है कि कॉन्टैक्ट करना है उनको। तो कॉन्टैक्ट करने के लिए नीचे यहाँ पे बटन दिया गया होगा कॉन्टैक्ट अस। तो गाइस, आपने इस पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे ना तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन देखने के लिए मिलेंगे। तो गाइस, ये जो आपको रिसीव कॉल का ऑप्शन दिखाई दे रहा है ये आपको हर जगह देखने के लिए नहीं मिलेगा, इसलिए गाइस मैं आपको बता रहा हूँ कि रिसीव कॉल का ऑप्शन यहाँ पे आपको इसी ऑप्शन में देखने के लिए मिलेगा। तो गाइस, आपने रिसीव कॉल वाले बटन पे क्लिक कर देना और नीचे आप देखेंगे यहाँ पे इसमें लिखा है get a call in approx three minutes. आप इस पे जब क्लिक कर देंगे तो आपको तीन मिनट के अंदर ही कॉल आ जाएगी Groww एप्लीकेशन से और आप फिर उनसे बात कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कॉल रिक्वेस्ट रिसीव्ड, ठीक है। इस प्रकार से गाइस आपने कॉल रिक्वेस्ट कर लेनी है। तो गाइस, अभी आप देख सकते हैं कि मुझे Groww एप्लीकेशन से कॉल आ भी गई है। मैंने आपको तुरंत देखिए जैसे रिक्वेस्ट डाली थी तुरंत इमीडिएटली कॉल आ गई है। तो गाइस, आशा करता हूं कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो गई होगी। गाइस, आपने इस प्रकार से कॉल की रिक्वेस्ट को रेज कर देना और आप Groww customer care से बात कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन बटन को जरूर प्रेस कर लेना जिससे कि आपको ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहे।
तो चलिए गाइस, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।